आज की बड़ी खबर जम्मू कश्मीर से। जम्मू कश्मीर के डोडा में आतंकियों ने एक बार फिर से सुरक्षा बलों को निशाना बनाया। आतंकियों ने ग्रेनेड से हमला किया जिसमें सेना के दो जवान घायल हो गए। यह हमला डोडा के कश्तीगढ़ इलाके में एक स्कूल में किया गया, जहां पर सेना की सर्च टीम रुकी हुई थी। जम्मू कश्मीर के डोडा जिले के कास्टीगढ़ इलाके में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ जारी है। इलाके में पिछले कई दिनों से सर्च ऑपरेशन चल रहा है। दरअसल देर रात भारतीय सेना ऑपरेशन के दौरान रात होने की वजह से करीब 11 बजे हॉल्ट करने के लिए मौके पर पहुंची थी स्कूल में, जहां आतंकियों ने हमला कर दिया और आतंकी वहां आए और उन्होंने स्कूल के अंदर ग्रेनेड फेंका जिसमें दो जवान घायल हो गए। इसके बाद से आज सुबह कुछ आतंकियों की गतिविधि दिखने पर सुरक्षा बलों ने आतंकियों को चैलेंज किया तो आतंकियों ने फायरिंग शुरू कर दी, जिसके बाद से दोनों तरफ से रुक रुक कर फायरिंग हो रही है। सर्च टीम पिछले एक हफ्ते से पहाड़ों में चप्पे चप्पे को खंगाल रही है। हेलीकॉप्टर, ड्रोन्स की मदद ली जा रही है। एडिशनल फोर्सेस मौके पर बुलाई गई हैं। आपको बता दें कि ये एक हफ्ते से जो जवान यहाँ डोडा के इस इलाके में हैं वो नीचे नहीं उतरे हैं। दूसरी ओर डोडा पुलिस ने जिले में ओजीडब्ल्यू के नेटवर्क पर कार्रवाई तेज कर दी है। जानकारी के मुताबिक कई और मददगार पुलिस के रडार पर आ चुके हैं जो इन आतंकियों की मदद कर रहे हैं ताकि इनकी गिरफ्तारी हो सके और इन हमलों से बचा जा सके। जून जुलाई की बात की जाए तो जून जुलाई में कई हमले किए गए हैं आतंकियों द्वारा और इसके बाद इलाके में कई ओजीडब्ल्यू और उसके समर्थकों को गिरफ्तार तक किया गया है। तो ये तस्वीरें आप डोडा की देख रहे हैं। मनीष प्रसाद हमारे डिफेंस एडिटर इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मनीष, जिस तरह से बार बार आतंकी नापाक हरकतों को अंजाम दे रहे हैं, यानी कि इनको जाहिर सी बात है कोई ना कोई ग्राउंड से हेल्प मिल रही है। फिलहाल वहां क्या अपडेट?
ज्योत्सना, हम इस समय जार्डन इलाके में हैं, कश्तीगढ़ के। ये जो कश्तीगढ़ का इलाका है दरअसल ये देसा से थोड़ा दूर पड़ता है और इसी एक्सेस पे भारतीय सेना और जम्मू कश्मीर पुलिस की एसओजी कॉम्बिंग ऑपरेशन कर रही थी। कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशन के तहत ऐसा एम्बुश लगाया गया कि आतंकी इसमें ट्रैप हो सके, क्योंकि रात का अंधेरा बहुत ज्यादा था, इसीलिए करीबन साढ़े ग्यारह बजे जार्डन हाई स्कूल जो कि यहाँ के ठीक ऊपर है, वहां पर भारतीय सेना के जो जवान हैं वो रुके और इसी का फायदा उठाकर यानी ओवरग्राउंड वर्कर्स की मदद से आतंकियों ने टारगेटेड तौर पर जो स्कूल था उसके ऊपर ग्रेनेड लॉब किया, जिसमें दो जवान चोटिल हुए। हालांकि उनकी हालत इस समय स्थिर है। अब इस पूरे एरिया में 500 से ज्यादा भारतीय सेना के जवान और जम्मू कश्मीर पुलिस की एसओजी की टीम लगातार ऑपरेशन कर रही है। 20 से ज्यादा ऑपरेशन किए जा रहे हैं ताकि इन पाकिस्तानी आतंकियों को न्यूट्रलाइज किया जा सके। लेकिन हम आपको बता दें चुनौतियां बहुत ज्यादा हैं। उसकी वजह है रात का अंधेरा, उसके साथ ऐसी चट्टानें जो कि बिल्कुल सीधी हैं, खड़ी चट्टानें हैं जिन पर चढ़ना बहुत मुश्किल है। उसके अलावा जो जंगल है यहां पर, वहां पर ऊपर ऊपर के जो चोटियां हैं उस पर आतंकी छुपे हुए हैं। ये घुसपैठ कर कर आए हैं, अपने साथ पैसा लेकर आए हैं काफी ज्यादा। जो हमें जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक करीबन चार लाख से पांच लाख जो रुपए हैं वो हर एक आतंकी ग्रुप के पास है और वो जब भी नीचे आ रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, उनका आधार कार्ड ले रहे हैं, उनकी फोटो खींच रहे हैं, उनको धमका रहे हैं और फिर उनसे ही खाना बनवा के उनको पैसे भी दे रहे हैं।
हम्म।
तो ये इस समय भारतीय सेना के पास सटीक जानकारी है, कोऑर्डिनेट्स देखे गए, मैच किया गया और फिर जाके ये ऑपरेशन किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द इन आतंकियों का सफाया डोडा, किश्तवाड़, भद्रवाह, जिसमें इन पाकिस्तानी आतंकियों की संख्या करीबन 10 से 15 बताई जा रही है, उनका सफाया हो सके। इनकी जो एज है वो 25 से 30 वर्ष के लगभग की है और जो इनिशियल जानकारी है उसके मुताबिक ये कहा गया कि ये पंजाब के इलाके से जब ये लोकल के पास गए, उनसे खाना बनवाने के लिए कहा, तो उस दौरान इन्होंने कहा कि ये पंजाब वाले एरिया से आए हैं और उन्हीं के लोगों का हॉटस्पॉट यूज कर कर पाकिस्तान में अपने आकाओं से, अपने हैंडलर से इन्होंने बातचीत की।
जी। हम्म।
तो इसको देखते हुए इस समय कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशन के साथ।
और जिस तरह से ये आतंकी हमला कर रहे हैं, जंगलों में छिपे हुए हैं, एक बात तो बिल्कुल साफ है कि ये ट्रेंड आतंकी हैं और जिस इलाके में इस वक्त मौजूद हैं, खासकर डोडा, उस इलाके की डेमोग्राफी, ज्योग्राफी बहुत अच्छे से समझते हैं। मनीष बने रहिए। वहीं आतंकियों पर कार्रवाई के बीच सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर सामने आई है। खबर मिली है कि पाकिस्तानी आर्मी कोटली इलाके में कैंप लगाकर वहां के लोगों को हथियार चलाने की ट्रेनिंग दे रही है। सूत्रों के मुताबिक पाकिस्तानी आर्मी ऐसे लड़ाकों को आतंकी बनाने की ट्रेनिंग दे रही है जो एक्स आर्मी या फिर कमांडोज की ट्रेनिंग पहले से ले चुके हों। ऐसे लड़ाकों को पाक आर्मी आतंकवाद के लिए घुसपैठ करवाने की तैयारी में जुटी हुई है। इस बात की जानकारी हमने आपको कल भी दी थी। पाकिस्तान में इंटरनेशनल बॉर्डर से नजदीक कौन कौन से कैंप्स हैं उनके बारे में हमने आपको बताया था, जहां पाकिस्तान की तरफ से ऐसे लोगों को ट्रेनिंग दी जा रही है। अभी एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप IndiaTV पर देख रहे हैं। देखिए किस तरह से उन लोगों को ट्रेनिंग दी जा रही है जिनको इस तरह का एक्सपीरियंस है, या तो वो एक्स आर्मी से हैं या फिर वो इन सारी चीजों को समझते हैं और उनको हथियार चलाने की स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग पाकिस्तान की तरफ से दी जा रही है। सुरक्षा बलों पर जंगल में अटैक किया, उसके बाद स्कूल में आतंकियों ने अटैक किया और जो जानकारी सामने आई उसके मुताबिक ये सारे आतंकी पाकिस्तान से इन्फिल्ट्रेट होकर भारत की सीमा में प्रवेश किया और हाईली ट्रेंड बताए जा रहे हैं। देखिए किस तरह पाकिस्तान अपनी जमीन पर इन आतंकियों को ट्रेनिंग दे रही है ताकि ये भारत में जाकर जवानों पर हमला कर सकें। अब हम आपको वो इलाके बता रहे हैं जहां पर पाकिस्तान की आर्मी के टेरर कैंप चलते हैं। कोटली, निकियाल, खुरेटा और कोटली की ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। आपको आर्मी के जवान नजर आ रहे हैं, पाकिस्तान आर्मी के ये जवान हैं और जिस तरह से ट्रेनिंग दी जाती है हथियार चलाने की, बिल्कुल सटीक वैसे ही ट्रेनिंग दी जा रही है। बताया जा रहा है कि ये वो लोग हैं जिनको हथियार चलाने का थोड़ा अनुभव है या ये आर्मी से जुड़े हुए हैं या दूसरी सर्विसेज से जुड़े हुए हैं, क्योंकि बीच में बहुत रेडिकलाइजेशन हो रहा था, उसको लेकर जब बातें सामने आई कि अब युवा इनकी बातों में आ नहीं रहे हैं तो जबरन भी इस तरह की ट्रेनिंग देने की खबरें सामने आई। मनीष लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। मनीष, पाकिस्तान की हर पोल खुलती जा रही है। अब ये तस्वीरें तस्दीक करती हैं कि कैसे इन आतंकियों को पाकिस्तान में ट्रेन करके भारत भेजा जा रहा है ताकि वो यहां जवानों पर हमला कर सके, माहौल खराब कर सके।
जोशना, जो इनपुट हमें मिले हैं और खासतौर पे इन तस्वीरों के माध्यम से ये कोटली की तस्वीर है। यहां पर पाकिस्तानी आर्मी के जो जवान हैं वो वहां पर लोगों को दावत के नाम पर बुला रहे हैं, यानी जश्न के तौर पर उनको उन्होंने बुलाया, फिर रेडिकलाइज किया और फिर उसके बाद उनको सोफिस्टिकेटेड वेपन की ट्रेनिंग देने लगे। और उसके बाद ही ये काली घाटी और हजीरा दो ऐसे अल्फा थ्री कंट्रोल रूम है जहां पर इनको और फर्दर ट्रेनिंग देकर फिर भारत में घुसपैठ करवाया इंटरनेशनल बॉर्डर या फिर उसके अलग इलाकों से। हम आपको यह भी बता दें कि इस समय करीबन 27 ऐसे टेरर कैंप्स हैं और लॉन्चिंग पैड्स हैं जिनको एक्टिवेट किया है पाकिस्तानी आर्मी ने। हालांकि जो स्थिति ऐसी है कि पाकिस्तानी आर्मी इस समय चाइनीज ग्रेनेड, चाइनीज जो पिस्टल है, उसके अलावा चाइनीज आर्मर पियर्सिंग बुलेट जिसे स्टील बुलेट कहते हैं, उसके अलावा पैसा जो इंडियन करेंसी है इन आतंकियों को देकर भेज रही है और उनको यह भी बता रही है कि अगर यहां पर वो मारे जाते हैं तो उनके घर वालों को पैसा मिलेगा।
जी। जी, पैसा मिलेगा और यही कारण है कि पाकिस्तान की ट्रेनिंग और चाइना के अत्याधुनिक हथियार के अलावा ऐसे डिवाइसेस जिनको ट्रेस करना मुमकिन नहीं है, उनका इस्तेमाल करके ये भारतीय सेना पर हमला कर रहे हैं।
बस यही ट्रैप है पाकिस्तानी आर्मी।
मनीष, बहुत शुक्रिया आपका तमाम अपडेट्स और तमाम जानकारी के लिए।